हमें आपसे ये साझा करते हुए हर्ष हो रहा है कि संघ लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा 2022 में ऑडियो आर्टिकल कार्यक्रम से आए कुल 25 सवाल।
ओपेक यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोलियम उत्पादों का निर्यात करने वाले देशों का एक संगठन। इस संगठन ने हाल ही में एक निर्णय लिया है। इस निर्णय की वजह से कुछ देश इस पूरे निर्णय का समर्थन कर रहे हैं, जबकि कुछ देश इस पूरे निर्णय का विरोध कर रहे हैं। आज इस वीडियो में हम इसी विषय से संबंधित तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर पर बात करेंगे कि आखिर ये जो पूरा विषय है वो चर्चा में क्यों आया है, इसे समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही वीडियो में ये भी जानेंगे कि ओपेक है क्या और उसके सदस्य देश कौन-कौन से हैं, कितने सदस्य हैं और इससे संबंधित क्या-क्या अवधारणाएं हमारे सामने आती हैं, उन अवधारणाओं पर भी बात करेंगे। इसके अलावा वीडियो में हम ओपेक संगठन का जो हालिया निर्णय है उस हालिया निर्णय को भी समझने की कोशिश करेंगे। इस निर्णय के कारण क्या है और साथ ही इस निर्णय का क्या प्रभाव देखने को मिल सकता है और इसका विरोध क्यों हो रहा है, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा भारत पर इस पूरे निर्णय का क्या प्रभाव होगा, खासतौर पर भारत के परिदृश्य में यह निर्णय किस लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकता है, उसको भी समझेंगे। और अंत में आगे की राह पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। प्रश्न मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो पूरा वीडियो है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो और तीन से संबंधित है और आप इसे मुख्य तौर पर भारतीय अर्थव्यवस्था और अंतर्राष्ट्रीय संबंध जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हमारी न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज़ है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। हमारी खबर है what is OPEC plus and why have this slashed oil production, यानी OPEC+ क्या है, ओपेक की अवधारणा को समझने की कोशिश की गई है। साथ ही इस विषय पर भी बात की गई है कि ओपेक देशों ने हाल ही में जो तेल में, तेल के उत्पादन में कमी करने का निर्णय लिया है, वो निर्णय क्यों लिया गया है, उस पूरे निर्णय का प्रभाव क्या होगा और इसकी वजह से खासतौर पर भारत पर क्या प्रभाव हो सकता है, उसको समझने की कोशिश की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले ओपेक पर बात कर लेते हैं। ओपेक और उसके सदस्य देशों को, इसके बुनियादी फ्रेमवर्क को समझ लेते हैं। तो आपको याद होगा कि जो उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ साठ का जो दशक था, वो दशक मुख्य तौर पर वी उपनिवेशीकरण यानी डीकोलोनाइजेशन के दौर के नाम से जाना जाता है। यही वो दौर था जिस दौर के, जिस अवधि के दौरान दुनिया भर के कई देश स्वतंत्रता प्राप्त कर रहे थे, डीकोलोनाइज हो रहे थे, वहां के जो कॉलोनीज थी उन्हें स्वतंत्र किया जा रहा था। और इसी अवधि के दौरान दुनिया भर में एक नई भावना, एक नई अवधारणा का भी जन्म हो रहा था। इस नई अवधारणा के तहत माना जा रहा था कि जो स्थानीय संसाधन हैं, जो लोकल रिसोर्सेज हैं, वो स्थानीय लोगों से संबंधित हैं और फॉरेनर्स, खासतौर पर यूरोपीय जो देश हैं, यूरोपीय जो लोग हैं, उन लोगों का उन संसाधनों पर कोई भी अधिकार नहीं है, वो अधिकार केवल स्थानीय लोगों से ही संबंधित है। अब यही वो अवधि थी जब जिस अवधि के दौरान मध्य पूर्व, मिडल ईस्ट के जो तेल बाजार था, इस तेल बाजार को यूरोपीय देशों द्वारा व्यापक स्तर पर, यूरोपीय कंपनियों द्वारा व्यापक स्तर पर नियंत्रित किया जा रहा था, कंट्रोल किया जा रहा था। इन्हीं कंपनियों को समग्र तौर पर सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है। सामूहिक तौर पर इन कंपनियों को हम सेवन सिस्टर्स के नाम से जानते हैं क्योंकि ये सात कंपनियां थी जो समग्र तौर पर मध्य पूर्व के तेल बाजार को नियंत्रित कर रही थी। अब इसी अवधि के दौरान इन कंपनियों के वर्चस्व को समाप्त करने के लिए, इन कंपनियों का जो वर्चस्व बना हुआ था उसे पूरी तरह से खत्म करने के लिए और इस पूरी जो इस पूरे अवधि, इस पूरे क्षेत्र का जो संसाधन थे उन संसाधनों को स्थानीय लोगों के हाथ में देने के लिए तकरीबन पांच देश एक साथ आए और इन पांचों देशों ने 1960 में इराक की राजधानी बगदाद में एक सम्मेलन को आयोजित किया। इस सम्मेलन के दौरान ही गठन हुआ ओपेक संगठन का। अब पांच देश कौन-कौन से थे, यानी वो पांच देश जो फाउंडिंग मेंबर्स थे, तो इसके फाउंडिंग मेंबर्स में ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुला शामिल हैं। तो ये पांच देश थे जो 1960 में एक साथ आए और इन पांचों देशों ने मिलकर इराक की राजधानी बगदाद में ओपेक संगठन का गठन किया था। तो ये तो बात हुई ओपेक संगठन की। अब ओपेक संगठन की बात करें तो ये एक, एक, एक स्थायी संगठन है, एक परमानेंट ऑर्गेनाइजेशन है, एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इंटर गवर्नमेंटल का क्या मतलब है? तो इसका मतलब है कि संगठन में तमाम जो देश हैं उन देश की, उन देशों की सरकारें शामिल होती हैं, ना कि उन देशों के प्रतिनिधि। उन देशों की सरकारें, सरकारों का रिप्रेजेंटेशन होता है संगठन में। इसी वजह से ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन में मुख्य तौर पर वो देश शामिल होते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोलियम उत्पादों का निर्यात करते हैं, अलग-अलग देशों को एक्सपोर्ट करते हैं। अब जब से इस पूरे संगठन का गठन हुआ है तो इसके बाद से इसकी सदस्यता का लगातार विस्तार हो रहा है और मौजूदा समय में इस संगठन के तेरह सदस्य देश मौजूद हैं। यानी जब शुरुआत हुई थी तो उसमें पांच सदस्य देश थे, लेकिन अब मौजूदा समय में संगठन के तेरह सदस्य देश हैं। 2019 तक संगठन के चौदह सदस्य देश थे, लेकिन 2019 में एक सदस्य ने अपनी सदस्यता छोड़ दी थी, जिसके बाद इस संगठन के तेरह सदस्य देश बचे हुए हैं। अब इस संगठन का उद्देश्य क्या है, क्यों गठित किया गया था इसे? तो इस संगठन का प्राथमिक उद्देश्य है पेट्रोलियम नीतियों का समन्वय और उनका एकीकरण करना, क्योंकि हम जानते हैं कि दुनिया भर के अलग-अलग देशों में पेट्रोलियम उत्पाद बनाए जाते हैं और ये जो अलग-अलग देश हैं ये अलग-अलग स्तर पर अपनी नीतियों का निर्धारण करते हैं, खासतौर पर पेट्रोलियम को लेकर। लेकिन इस संगठन का उद्देश्य है कि ये जो ये जो अलग-अलग देश हैं जो नीतियां बना रहे हैं उन सभी नीतियों में समन्वय स्थापित किया जाए और उन नीतियों का इंटीग्रेशन किया जाए, ताकि इन देशों को बेहतर लाभ, इन देशों के लिए एक बेहतर नीति बनाई जा सके, एक बेहतर लाभ सुनिश्चित किया जा सके। इसके अलावा संगठन के माध्यम से उपभोक्ताओं, यानी वो देश जो तेल खरीदते हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, उन उपभोक्ताओं के लिए नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने का भी प्रावधान किया गया है। इसके लिए भी ये संगठन गठित किया गया था ताकि जो कंज्यूमर्स हैं उनको नियमित आधार पर रेगुलरली तेल का जो तेल की जो आपूर्ति है उनके लिए वो तेल की आपूर्ति सुनिश्चित की जा सके।
इसके अलावा ये संगठन उत्पादों के लिए स्थिर आय भी सुनिश्चित करता है। जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो प्रोडक्शन करते हैं जो देश, उन देशों के लिए एक रेगुलर जो इनकम है, उस इनकम का भी एक सोर्स निर्धारित करने का भी काम करता है, ताकि उन्हें उन, उनके लिए जो नीतियां बनाई जा सके वो उनके लिए और ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकें। इसके अलावा ये संगठन समग्र तौर पर जो तेल बाजार है मध्य पूर्व का, उस तेल बाजार की स्टेबिलिटी को सुनिश्चित करने का भी काम करता है, उसकी स्थिरता को सुनिश्चित करने का भी काम करता है। ये संगठन अब तमाम उपकरणों का उपयोग करता है, जैसे कि जो उत्पादन हो रहा है उस उत्पादन में कुछ कट-, कमी की जा सकती है, कुछ बढ़ोतरी की जा सकती है, और इस बढ़ोतरी या कमी के माध्यम से ये संगठन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो तेल बाजार है उस तेल बाजार की स्थिरता को सुनिश्चित करने की कोशिश करता है। तो ये तो बात हुई ओपेक की। इसके अलावा जो इस पूरे संगठन के महत्व को इस बात से समझा जा सकता है कि संगठन दुनिया भर के कच्चे तेल के 40% हिस्से और तेल भंडार के 80% हिस्से को कवर करता है, और यही वजह है कि दुनिया भर में जो तेल बाजार है उस तेल बाजार में तेल की जो कीमतें हैं उस कीमतों में जो ओपेक देश हैं उन देशों का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। ओपेक देश जो निर्णय लेते हैं उन निर्णयों का जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर जो प्रभाव होता है वो काफ़ी ज़्यादा व्यापक होता है। तो ये तो बात हुई ओपेक की। अब यहाँ पर opec plus की अवधारणा को भी समझ लेना ज़रूरी है। यहाँ पर प्लस का क्या मतलब है इसको समझ लेना भी ज़रूरी है। तो यदि आप ओपेक देशों में गैर ओपेक देशों को मिलाएंगे, इन दोनों इन दोनों तरह के देशों को एक साथ मिलाएंगे, तो इस अवधारणा को हम opec plus के नाम से जानते हैं। अब गैर ओपेक देश कौन से होते हैं? तो गैर ओपेक देश वो देश होते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल का निर्यात तो करते हैं, पेट्रोलियम उत्पादों का निर्यात तो करते हैं, लेकिन वो देश औपचारिक तौर पर ओपेक संगठन का हिस्सा नहीं है। जैसे कि रूस, रूस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल या फिर पेट्रोलियम उत्पादों का निर्यात करता है अलग-अलग देशों को, खासतौर पर यूरोपीय देशों को, लेकिन रूस औपचारिक तौर पर ओपेक देश का हिस्सा नहीं है, ओपेक संगठन का हिस्सा नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी, औपचारिक तौर पर संगठन का हिस्सा न होने के बावजूद भी जो रूस है या जो गैर ओपेक देश है वो इस पूरे संगठन के निर्णय को व्यापक स्तर पर प्रभावित करते हैं। तो ये तो बात हुई ओपेक की, opec plus की, इसके कितने देश हैं, कितने सदस्य देश हैं। अब आगे बढ़ते हैं और ओपेक संगठन के हालिया निर्णय की बात कर लेते हैं कि हाल ही में क्या निर्णय लिया गया है। तो ओपेक संगठन और उसके जो सहयोगी देश हैं यानी opec plus, इन दोनों ने हाल ही में तेल उत्पादन में 2 मिलियन बैरल प्रतिदिन की कटौती करने का निर्णय लिया है। यानी इन देशों द्वारा, जो ओपेक संगठन के देश हैं उन देशों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी तेल उत्पादित किया जाता है, जो भी पेट्रोलियम उत्पाद बनाए जाते हैं, उस तेल उत्पादन में इन देशों द्वारा समग्र तौर पर 2 मिलियन बैरल प्रतिदिन की कटौती की जाएगी। इस पूरी कटौती का प्राथमिक उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतों में जो लगातार कमी हो रही है उस कमी में कुछ हद तक बढ़ोतरी करना है। अब यहाँ विशेष बात यह है कि ये जो तेल उत्पादन में कटौती का निर्णय लिया गया है, ये कटौती का निर्णय मुख्य तौर पर महामारी की शुरुआत के बाद से कोरोना वायरस पेंडेमिक की शुरुआत के बाद से सबसे अधिक कटौती का निर्णय है। इससे पहले जब महामारी शुरू हुई थी तो वहां पर भी उस समय भी कच्चे तेल की कीमतों को स्थिर करने के लिए ओपेक देशों द्वारा प्रतिदिन 10 मिलियन बैरल जो तेल का उत्पादन था उसमें कट इसमें कटौती करने का निर्णय लिया गया था। और अब हाल ही में इन देशों द्वारा प्रतिदिन 2 मिलियन बैरल तेल उत्पादन में कटौती करने का निर्णय लिया गया है, जो कि जाहिर तौर पर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा निर्णय है। और इस बड़े निर्णय के प्रभाव को इस लिहाज से समझा जा सकता है कि जब से इस निर्णय की घोषणा की गई है, इसकी घोषणा के बाद से ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ब्रेंट क्रूड ऑयल, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतों को निर्धारित करने के लिए एक बेंचमार्क के तौर पर प्रयोग किया जाता है, इस ब्रेंट क्रूड ऑयल में 28 सेंट यानी 0.3% की बढ़ोतरी देखने को मिली है। और इस पूरे निर्णय की वजह से जब से निर्णय इस निर्णय की घोषणा की गई है, इस निर्णय की वजह से जो कच्चे तेल की कीमत है उसमें वो उसकी कीमतें बयानवे दशमलव जीरो आठ डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गई हैं, जो कि जाहिर तौर पर एक काफ़ी बड़ा प्रभाव इसका देखने को मिल सकता है। तो ये तो बात हुई ओपेक संगठन के हालिया निर्णय की। अब आगे बढ़ते हैं और उत्पादन कटौती में ये निर्णय क्यों लिया गया है, इसकी कारणों को समझ लेते हैं। तो हम जानते हैं कि साल 2020 में जब कोविड 19 महामारी की शुरुआत हुई थी तो इस महामारी की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत में भी जो तमाम गतिविधियां थी, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज थी, वो लगभग ठप हो गई थी। सारी आर्थिक गतिविधियां लगभग रुक गई थी। अब जब आर्थिक गतिविधियां रुक गई तो इसकी वजह से तेल की मांग में भी कमी देखने को मिली, क्योंकि अब तेल की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं थी। अब जब तेल की मांग कम हुई तो इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतें में भी, तेल की कीमतें भी बहुत ज़्यादा कम हो गई। जब तेल की कीमतें कम हुई तो इसकी वजह से जो मध्य पूर्व के देश थे, जो ओपेक संगठन के सदस्य देश थे, उन देशों को खासा नुकसान का सामना करना पड़ा। उन देशों को इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। और इसी नुकसान को देखते हुए जब महामारी की शुरुआत हुई थी तो इसकी वजह से ओपेक संगठन के सदस्य देशों द्वारा तेल के उत्पादन में कटौती करने का निर्णय लिया था, जिसके बारे में हमने पहले ही बात की कि प्रतिदिन 10 मिलियन बैरल जो तेल का उत्पादन था उसमें कुछ हद तक कमी करने का निर्णय लिया गया था। अब इस निर्णय के बाद जब महामारी लंबे समय तक चलती रही तो इस निर्णय की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की जो कीमतें थीं वो कुछ हद तक स्थिर होने लगी, कुछ हद तक स्टेबल होने लगी और इन देशों को कुछ हद तक फायदा भी होने लगा। इनको जो नुकसान हुआ था उस नुकसान की कुछ हद तक रिकवरी होने लगी। लेकिन इसी बीच आ गया रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध। फरवरी 2022 में रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध की शुरुआत हो गई। अब जब युद्ध शुरू हुआ तो युद्ध के शुरू होने की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो तेल की कीमतें थी वो आसमान छूने लगी। तेल की कीमतें बहुत तेजी से बढ़ने लगी। इसकी वजह से ये जो देश थे इन देशों को काफी ज्यादा फायदा भी हुआ था। सऊदी अरब को बहुत ज्यादा फायदा हुआ था, यूएई को बहुत ज्यादा फायदा हुआ था। लेकिन अब जब ये युद्ध बहुत ज्यादा लंबे समय तक चलने लगा, हम जानते हैं कि युद्ध शुरू हुए 8 महीने से भी ज्यादा समय बीत चुका है, बहुत लंबा समय बीत चुका है। तो ये युद्ध बहुत लंबे समय से चल रहा है, जिसकी वजह से जो यूरोपीय देश है वहाँ तेल की कीमतें बढ़ने की वजह से अब जो तेल की मांग है वो तेल की मांग और ज़्यादा कम हो गई है। लोग तेल, जो तेल की मांग पहले करते थे, जो पहले तेल की डिमांड थी, उस डिमांड में कुछ हद तक कमी देखने को मिली है, क्योंकि जाहिर सी बात है जब तेल बहुत ज़्यादा महंगा बिकेगा तो मैं अपनी गाड़ी खड़ी कर दूंगा, मैं ज़्यादा तेल नहीं खरीदूंगा, ज़्यादा तेल खर्च नहीं करूंगा। तो इसकी वजह से यूरोप में और दुनिया भर के अन्य देशों में जो ऑयल की डिमांड है उस डिमांड में कुछ हद तक कमी देखने को मिल रही है। अब हमने पहले ही बात की कि जब किसी चीज़ की जो डिमांड होती है वो कम होती है तो इसकी वजह से उस जो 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 प्रोडक्ट है उसकी जो प्राइस है उस प्राइस में भी कमी देखने को मिलती है और यही कुछ प्रभाव हमें तेल की कीमतों पर भी देखने को मिल रहा है। तेल की जो डिमांड थी वो कम हुई है तो इसकी वजह से तेल का जो प्राइस है, तेल की जो कीमतें हैं, उन कीमतों में भी कमी देखने को मिली है। और इसके बाद से ही जो रूस और यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ है, इसके बाद से ये जो अक्टूबर का महीना है, इस अक्टूबर के महीने के दौरान जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमतें हैं वो कीमतें नब्बे डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गई हैं, जो कि जाहिर तौर पर काफ़ी ज़्यादा कम है। और ये जो आंकड़ा है ये रूस यूक्रेन युद्ध शुरू होने से पहले की कीमतें हैं। तो जाहिर तौर पर जो रूस और यूक्रेन युद्ध की शुरू होने से पहले जो कीमतें थी, वापस ये जो कीमतों का स्तर है वो वापस वहीं पर पहुंच गया है। तो इसकी वजह से इन देशों को एक बार फिर से बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा है और इसी वजह से इन देशों द्वारा अब इस उत्पादन में कटौती करने का निर्णय लिया गया है ताकि इन देशों को जो नुकसान हो रहा है उस नुकसान को कुछ हद तक कम किया जा सके। इस पूरे निर्णय की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतों में कुछ बढ़ोतरी होगी और जो मध्य पूर्व के देश हैं उनकी अर्थव्यवस्था में कुछ सुधार किया जा सकेगा, उनके उनको और ज़्यादा तेल की कीमतों के लिए और ज़्यादा प्राइस मिल सकेगा और ज़्यादा उनका रेवेन्यू बढ़ सकेगा। तो ये तो बात है उत्पादन कटौती के निर्णय की। अब इस निर्णय का क्या प्रभाव देखने को मिल सकता है और इसका विरोध क्यों किया जा रहा है, कौन विरोध कर रहा है, उस पर भी बात कर लेते हैं। तो इस निर्णय का विरोध खुद इस संगठन के सदस्यों द्वारा ही किया जा रहा है। संग, इस संगठन के अंदर से ही इस पूरे निर्णय के विरोध के, इस पूरे निर्णय के खिलाफ हमें कुछ आवाज़ें देखने को मिल रही हैं। ये जो विरोध किया जा रहा है ये मुख्य तौर पर संयुक्त अरब अमीरात, यूएई और कुवैत द्वारा किया जा रहा है। इन दोनों इन दोनों देशों का कहना है कि ये जो पूरा निर्णय है जो ओपेक संगठन द्वारा लिया गया है, ये निर्णय मुख्य तौर पर तेल उत्पादन क्षमता बढ़ाने संबंधी उनकी जो योजना है उस पूरी योजना के विरुद्ध है। यानी इन देशों द्वारा तेल के उत्पादन में बढ़ोतरी करने की एक योजना बनाई गई थी और ये जो पूरा निर्णय है ये उस पूरे उस पूरी योजना के विरुद्ध है। तो इसकी वजह से इन देशों द्वारा इस पूरे निर्णय का विरोध किया जा रहा है। इसके अलावा ये जो पूरा निर्णय है तेल उत्पादन में कटौती करने का निर्णय, ये अमेरिका और ख़ासतौर पर बाइडन प्रशासन के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक, काफ़ी ज़्यादा हानिकारक साबित हो सकता है, क्योंकि हम जानते हैं कि मौजूदा समय में अमेरिका में पहले से ही मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन यानी महंगाई काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई है। ऐसे में यदि तेल के उत्पादन में कटौती की जाती है तो इससे जाहिर तौर पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतें बढ़ेंगी। अब जब तेल की कीमतें बढ़ेंगी तो इसकी वजह से अमेरिका में मुद्रास्फीति यानी महंगाई और ज़्यादा बढ़ेगी। अब महंगाई बढ़ेगी तो हम जानते हैं कि अमेरिका में दूसरी ओर जल्द ही मिड टर्म इलेक्शन भी आयोजित किए जाने वाले हैं।
मध्यावधि चुनाव भी आयोजित किए जाने वाले हैं और यदि अमेरिका में डोमेस्टिक स्तर पर, घरेलू स्तर पर तेल की कीमतों में बढ़ोतरी होती है, महंगाई में बढ़ोतरी होती है, तो इसकी वजह से जो डेमोक्रेटिक पार्टी है, जो बाइडेन की जो पार्टी है, उन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो इसकी वजह से अमेरिका द्वारा भी इस पूरे निर्णय का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया जा रहा है। इसके अलावा कई जानकार ये भी बता रहे हैं कि इस पूरे निर्णय की वजह से रूस को काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है। रूस को इस पूरे निर्णय की वजह से काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल सकता है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मिल सकता है, क्योंकि इस निर्णय के परिणाम स्वरूप रूस जो है वो एशियाई देशों को सस्ते दामों पर तेल बेच सकेगा। एशियाई देश जो रूस से सस्ते दामों पर तेल खरीद सकेंगे। इसके अलावा ये संदेह भी जाहिर किया जा रहा है कि इस पूरे निर्णय में रूस इस पूरे इस पूरी इस पूरी ये जो पूरा घटनाक्रम है, इस पूरे घटनाक्रम के दौरान रूस जाहिर तौर पर ओपेक देशों पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है इस तरह का निर्णय लेने के लिए, क्योंकि एक और तो इस तरह के निर्णय की वजह से रूस को फायदा होगा क्योंकि रूस एशियाई देशों को तेल बेच सकेगा, वहीं दूसरी ओर इस पूरे निर्णय की वजह से यूरोप को मध्य मध्य पूर्व के देशों से महंगे दामों पर तेल खरीदना पड़ेगा। अब जब यूरोप महंगे दामों पर तेल खरीदेगा तो इसकी वजह से जाहिर तौर पर यूरोप की अर्थव्यवस्था को और ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा, यूरोप की अर्थव्यवस्था और ज़्यादा प्रभावित होगी, जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर, स्पष्ट तौर पर रूस को इस पूरी युद्ध के दौरान कुछ ना कुछ फायदा ज़रूर पहुंचाएगा। तो ये तो बात हुई इस निर्णय का क्या प्रभाव है, विरोध क्यों किया जा रहा है। अब एक बार भारत पर इस पूरे निर्णय का क्या प्रभाव होगा, उस प्रभाव को समझ लेते हैं। तो भारत पर इस पूरे निर्णय का प्रभाव सबसे पहले भारत के चालू खाते पर देखने को मिलेगा। बीते दिनों एक रिपोर्ट सामने आई थी। ये रिपोर्ट मुख्य तौर पर आईसीआरए, जो कि भारत में एक बैंकिंग इंस्टीट्यूशन है, कमर्शियल बैंकिंग इंस्टीट्यूशन है, इसने अपनी एक रिपोर्ट जारी की थी। इस रिपोर्ट में बताया गया था कि भारत में कच्चे तेल की कीमतों में प्रति बैरल 10 डॉलर की वृद्धि से भारत का जो चालू घाटा है उस घाटे में 14 से 15 बिलियन की बढ़ोतरी देखने को मिलती है। यानी यदि भारत में कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी होती है तो इसकी वजह से भारत के चालू घाटे खाते में भी बढ़ोतरी देखने को मिलती है। कितनी मिलती है तो इसमें रिपोर्ट में बताया गया था कि यदि भारत में तेल की कीमतें 10 बैरल प्रति डॉलर बढ़ती हैं तो इसकी वजह से भारत का जो चालू घाटा है वो 14 से 15 बिलियन डॉलर तक बढ़ जाएगा। अब जब चालू घाटा बढ़ेगा तो इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत जो द्वारा जो बिलों का भुगतान किया जाता है, जो पेमेंट की जाती है, उस पेमेंट के लिए भारत को ज़्यादा से ज़्यादा डॉलर्स की ज़रूरत होगी। अब जब भारत ज़्यादा डॉलर खर्च करेगा तो इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रुपया डॉलर के मुकाबले और ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा, रुपए का डिप्रिसिएशन हो जाएगा। अब जब रुपए का डिप्रिसिएशन होगा तो इसकी वजह से जाहिर तौर पर जो भारत में मुद्रास्फीति है, जो महंगाई है, वो और ज़्यादा बढ़ेगी। इसी को लेकर बीते दिनों अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने एक रिपोर्ट भी जारी की थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि भारत में कच्चे तेल की कीमतों में जब 10 परसेंट की बढ़ोतरी होती है तो इसकी वजह से भारत में थोक मूल्य सूचकांक यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स में लगभग 0.9% की वृद्धि देखने को मिलती है। यानी जब भारत में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो इसकी वजह से भारत में जो मुद्रास्फीति है, खासतौर पर होलसेल स्तर पर इस मुद्रास्फीति में 0.9% की बढ़ोतरी देखने को मिलती है। तो जाहिर तौर पर हम कह सकते हैं कि इस निर्णय की वजह से आगे आने वाले समय में भारत में जो महंगाई है वो कुछ हद तक, उस महंगाई में कुछ हद तक बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। हालांकि ये जो प्रभाव होगा ये प्रभाव इतना ज़्यादा नहीं होगा, तो जाहिर तौर पर ये जो पूरा निर्णय है ये भारत को इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं करेगा। तो ये तो बात हुई भारत पर प्रभाव की। अब आगे अंत में एक आगे की राह पर बात कर लेते हैं। तो आगे की राह के तौर पर हम कह सकते हैं कि साल 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को अपने भाषण के दौरान साल 2047 तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र यानी एनर्जी इंडिपेंडेंट नेशन बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया था। अब आवश्यकता ये है कि ये जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है, इस लक्ष्य निर्धारित करने के लिए हमें जिन प्रयासों की ज़रूरत है उन प्रयासों को और ज़्यादा मजबूत किया जाए ताकि लॉन्ग टर्म में, दीर्घकाल में भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकता के लिए, ऊर्जा ज़रूरतों के लिए किसी अन्य देश पर निर्भर न रह जाए। अब यहाँ सवाल उठता है कि आखिर ये होगा कैसे, भारत एनर्जी इंडिपेंडेंट किस तरह से बनेगा? तो भारत को एनर्जी इंडिपेंडेंट बनने के लिए जो वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत हैं, जो यानी नवीकरणीय ऊर्जा जो स्रोत हैं, जो अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज हैं, उन एनर्जी सोर्सेज पर और ज़्यादा जोर दिए जाने की ज़रूरत है। अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज कौन-कौन से? तो इसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पनबिजली ऊर्जा, इस तरह की ऊर्जाएं शामिल हैं। तो इस तरह के जो अल्टरनेटिव सोर्सेज हैं उन सोर्सेज पर और ज़्यादा जोर दिए जाने की ज़रूरत है। इसके अलावा भारत सरकार को भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा दिए जाने पर भी जोर दिए जाने की ज़रूरत है। भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल को और ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि भारत में जो पेट्रोल और डीजल की आवश्यकता है उस आवश्यकता को कुछ हद तक कम किया जा सके। जब इलेक्ट्रिक व्हीकल के उपयोग में बढ़ावा, उपयोग में कुछ बढ़ोतरी होगी तो इससे जाहिर तौर पर एक और तो जो, जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें हैं उसमें भी कमी आएगी क्योंकि भारत में मांग कम होगी। इसकी वजह से वहीं दूसरी ओर हमें इस पूरे निर्णय की वजह से इसके कुछ एनवायरमेंटल बेनिफिट्स भी देखने को मिलेंगे। इसकी वजह से हमें जाहिर तौर पर भारत में जो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है उस, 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 उस पूरे एमिशन में भी कुछ हद तक कमी देखने को मिलेगी। तो ये तो बात हुई आगे की राह की। अब अंत में एक प्रश्न पर बात कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है और आप 250 शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो हमारा प्रश्न है उसके मुताबिक साल 2047 तक ऊर्जा स्वतंत्रता के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन इसे प्राप्त करने हेतु अभी से शुरुआत किए जाने की जरूरत है। टिप्पणी कीजिए। यानी आपको बताना है कि ये जो स-, 2047 का लक्ष्य है जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा साल 2021 में निर्धारित किया था, इस लक्ष्य को भारत के लिए प्राप्त करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन यदि भारत को ये लक्ष्य प्राप्त करना है तो जाहिर तौर पर शुरुआत अभी से किए जाने की ज़रूरत है। इसके आप इस पूरे विषय को लेकर आपको टिप्पणी करनी है। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इसके अलावा आप हमारा आज का इन डेप्थ कार्यक्रम भी देख सकते हैं, जो कि मुख्य तौर पर सुपर ऐप विषय से संबंधित है। इस पूरे विषय को समझने के लिए सुपर ऐप क्या होता है, ये ऐप किस तरह से काम करता है और ये जो पूरी खबर है वो किस वजह से चर्चा में आई है, इस पूरे विषय को समझने के लिए आप हमारे इन डेप्थ कार्यक्रम को देख सकते हैं। चलिए, धन्यवाद।